Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज 19 अक्टूबर 2020 और देख लेते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आइडिया पेज और एडिटोरियल पेज से जो आज अपन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये वाला आर्टिकल जिसमें अभी जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड जो एक्ट 2019 में बनाया गया था 5 अगस्त को, उसमें अमेंडमेंट किए गए हैं जिसके बेसिस पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इलेक्शन सब कंडक्ट कराए जाएंगे। तो क्या-क्या इसके प्रोज हैं और क्या कंसर्न्स हैं वो जानने की कोशिश करेंगे। ये आर्टिकल बहुत ही अच्छा है जिसमें जो, जो केमिकल फर्टिलाइजर्स होते हैं उन पे जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है उसका यूरिया पर इम्पैक्ट ना होने के कारण क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस देखे जा रहे हैं और आगे क्या वे फॉरवर्ड है वो देखेंगे। ये वाला article Hathras and truth machine, अभी जो हाथरस केस आपको पता है उसका थोड़ा सा एक अलग फेज यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि नार्को एनालिसिस, आपने देखा होगा पुलिस कभी भी इन्वेस्टिगेट करती है तो नार्को एनालिसिस पे ज़्यादा रिलाई करने की कोशिश करते हैं, मतलब करते हैं, जिसमें कुछ ड्रग दे दिए जाते हैं जिससे भी आपको कुछ उगलवाना हो। ड्रग देने के बाद में फिर उसका जो माइंड है वो बिल्कुल ही अनकंट्रोल्ड हो जाता है, फिर उससे जो सवाल पूछे जाते हैं उनके जवाब दिए जाते हैं उस पर्टिकुलर अक्यूज़ के द्वारा, राइट। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हाथरस वाले केस में कैसे यूज हुआ वो अपन जानेंगे। यहाँ पर क्या कंसर्न्स हैं। एथिक्स के पेपर से भी ज्वाइन कर सकते हो इसको, पेपर 4 से, और पेपर 2 में जो ऑलरेडी हमारी गवर्नेंस सिस्टम है उससे रिलेटेड भी आर्टिकल आप यूज़ कर सकते हो, राइट। ये वाला आर्टिकल आप देख सकते हो, आप खुद से एक बार पढ़ लेना कि किस तरीके से एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स जो हैं वो बेनिफिट कर रहे हैं महाराष्ट्र के फार्मर्स को, ठीक है। सॉरी, नेक्स्ट देखते हैं। इस वाले पेज पे आप देखोगे कि इकोनॉमी में किस तरीके से स्टेबिलिटी लाई जा सके, तो उसके लिए आरबीआई के गवर्नर शशिकांत दास जी ने अभी अपना एक स्टेटमेंट दिया अपनी पॉलिसी के बाद, पॉलिसी फॉर्मुलेशन जो अभी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई उसके बाद में, कि किस तरीके से एक तो जो कर्व है यील्डिंग ऑफ जो आप बॉन्ड्स होते हैं, बॉन्ड की यील्डिंग के कर्व को अगर कंट्रोल किया जाए तो वो एक पब्लिक गुड है। दूसरी तरफ जो इन्वेस्टर्स हैं, जैसे आप और मैं, हम कहीं पर कोई बॉन्ड परचेज़ करें, गवर्नमेंट सिक्योरिटी परचेज़ करें, फिर इन्वेस्ट करें, ठीक है, तो हमारे जैसे जो लोग हैं उन लोगों को किस तरीके से एक तरीके से उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाए जिससे कि जो स्टेबिलिटी है वो इंश्योर की जा सके इकोनॉमी में। अच्छा आर्टिकल है ये, इसमें बहुत सारे अलग-अलग डायनेमिक वे में समझाने की चीज़ें की कोशिश की है, ये डिस्कस करेंगे। सोशलिज्म और पेंडेमिक, इसमें अपन देखेंगे कि किस तरीके से सोशलिज्म बेस्ड हमारा जो एक आइडिया है वेलफेयर स्टेट का, ठीक है। और वेलफेयर स्टेट्स पे बेस्ड अभी ऑलरेडी डीपीएसपी बेस्ड क्वेश्चन बहुत आए हैं, तीन चार क्वेश्चन आए थे, दो तीन क्वेश्चन थे ऐसा कुछ प्रीलिम्स 2020 में। तो डीपीएसपी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि किस तरीके से वेलफेयर स्टेट का हमारे यहाँ पर आइडिया है, उसके बावजूद भी पेंडेमिक जो है कोविड नाइन्टीन लगातार बढ़ता जा रहा है और क्या इसके पीछे वजह है। बाकी ऐसे कौन-कौन से कंट्रीज हैं जिन लोगों ने सोशलिज्म वेस्ट अपने यहाँ पर हेल्थ केयर सिस्टम में गवर्नमेंट का रोल ज़्यादा से ज़्यादा रहा, public government public health infrastructure जहाँ पे अच्छा रहा है वहाँ पे किस तरीके से कोविड नाइन्टीन को टैकल किया गया है। एग्जाम्पल्स है बहुत सारे, बट इसका क्रक्स लेंगे, बहुत अच्छा आर्टिकल है ये वाला आर्टिकल, आप देख लेना, यूपी से रिलेटेड है, ज़्यादा कुछ काम का नहीं है। कि एनसीआरबी के अकॉर्डिंग देखें तो वहाँ पर रेप केसेस बहुत कम हुए हैं और क्राइम्स रजिस्ट्रेशन भी कम है, इसका मतलब केसेस कम आ रहे हैं, ऑपोजिशन ब्लेम कर रहा है, ब्ला ब्ला, सारी चीज़ आप देख लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है अब बिगनिंग। अभी जम्मू एंड कश्मीर पंचायती राज एक्ट में अमेंडमेंट किया गया है और इसमें यह डिसाइड किया गया है कि अब इलेक्शंस कंडक्ट कराएंगे सेकंड ईयर पे, लोकल गवर्नमेंट्स की बात करें तो सेकंड ईयर पे करेंगे, जिसमें डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इलेक्शंस होंगे, जिससे एक कह सकते हैं कि एक पॉलिटिकल प्रोसेस का किक स्टार्टर शुरुआत हो जाएगा यूनियन टेरिटरी में। तो आप देख सकते हो कि इससे एक पॉलिटिकल एनर्जी मिलेगी जो कहीं ना कहीं ख़त्म सी या फिर कहीं ना कहीं आइसोलेटेड या सप्रेस देखी जा रही है पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस, जब से जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस जो है वो रिवॉक किया गया है, ठीक है। और स्पेशली कहाँ पे, वैली, वैली का मतलब श्रीनगर वाले रीजन की बात कर रहे हैं। तो आप देखोगे जैसे ही इलेक्शंस के बारे में इन एक तरीके से अनाउंसमेंट हुआ है अमेंडमेंट के बेसिस पे, तो एक तरीके से आप देख सकते हो वहाँ पर एक रास्ता दिखाई दे रहा है कि एक डिज़ायर है कि कैसे भी करके एक नया कश्मीर बनाया जाए, एक नई पॉलिटिकल फुटिंग वहाँ पे हो कि कहाँ मतलब एक नए तरीके से वहाँ पर पॉलिटिकल सिस्टम काम करे। तो असेंबली इलेक्शंस को होल्ड करना तो अभी देखो पॉसिबल है नहीं, बट क्योंकि अभी क्या है डिलिमिटेशन प्रोसेस अभी थोड़ा सा कंटिन्यू है और डिलिमिटेशन प्रोसेस जब तक नहीं होता तब तक कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बाउंड्री डिसाइड नहीं होती, और कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बाउंड्री डिसाइडेड नहीं है तो assembly election is not possible. इस केस में अगर देखें तो हमारे यहाँ पर अगर रीजनल पॉलिटिक्स में भी थोड़ा बहुत रोल प्ले करने के लिए जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पार्टीज थी, जैसे अपन बोल सकते हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस हो गई, पीडीपी हो गई, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हो गई, महबूबा मुफ्ती जिनको अभी रिलीज़ किया गया है, तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से वहाँ पर स्टेटहुड का एक रिटर्न की डिमांड भी होना शुरू हो गई है कि जैसे ही महबूबा मुफ्ती रिलीज़ हुई तो उन्होंने मीटिंग करनी शुरू कर दी और उस मीटिंग के नाम को अपन किस नाम से देखेगा, गुपकर नरेटिव, ठीक है। इसमें ये जो मेन लीडर्स थे, पहले जम्मू कश्मीर जब स्टेट था तो उन लोगों की मीटिंग हुई, उसको गुपकर नैरेटिव बोला गया है कि कैसे भी करके स्टेटशिप फिर मतलब रिस्टोर करी जाए और जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस है वो रीइंट्रोड्यूस किया जाए उसके लिए। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत ही कैलकुलेटिव वे में एक स्टेप उठाया है कि कैसे भी करके गुपकर नैरेटिव को थोड़ा सा वीक किया जाए, क्योंकि अगर ग्राउंड लेवल पे ये इलेक्शंस होते हैं ना डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो जो ऑलरेडी मार्जिनलाइज सेक्शन है पॉलिटिक्स में, मान लो जैसे पीडीपी या फिर पीडीपी में से एक पार्टी निकली है अपनी पार्टी, तो अपनी पार्टी के जो मेंबर्स हैं वो वो लोग हैं जिन लोगों को पीडीपी ने कभी स्कोप नहीं किया, मतलब कभी भी हाईलाइट नहीं किया है, कभी अपॉर्चुनिटी नहीं दी इलेक्शन लड़ने की। तो इस केस में वो लोग कहीं ना कहीं इस अपॉर्चुनिटी को हार्नेस करेंगे। तो एक तो केस ये हो जाता है कि जो लोकल लोग हैं, रीजनल पॉलिटिक्स है, उसमें एक एनर्जी बूस्ट मिला है इससे। दूसरा आप देखोगे कि आप जो और जो नेशनल लेवल की पार्टी जो फॉर एग्जांपल बीजेपी, तो इनको भी कहीं ना कहीं स्कोप मिलेगा कि वहाँ पर जाकर के अपने विंग्स वो फैला सकें, अपनी सेटलमेंट को देख सकें। तो ओवरऑल आप देखोगे तो जब जम्मू कश्मीर को पहले स्पेशल स्टेटस दिया हुआ था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में, आर्टिकल 370 के अंडर, तो वहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स होती थी ना, तो उनके अंदर जो मेंबर्स का था वो नॉमिनेशन हुआ करता था, स्टेट गवर्नमेंट नॉमिनेट किया करती थी। जैसे कि आपको पता होगा पंचायती राज जो लॉ है हमारे, जो amendment act seventy third and seventy fourth amendment act के बेसिस पे आए थे, उनका कोई रोल ही नहीं था, ठीक है। वहाँ पे वहाँ पर वो अपने हिसाब से अपने स्टेट के कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलते थे। बट अभी जैसे ही ये रिवॉक किया गया आर्टिकल 370 को, तो उसके बाद में अब ये 14 डीडीसी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जो इलेक्शन होंगे ना, वो पहली बार इलेक्शन होंगे जिनमें डायरेक्ट इलेक्शन होंगे, लोग पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि लोगों को एक तरीके से एलिनेशन का जो सामना करना पड़ रहा था, क्योंकि यहाँ पर जो ये नेक्स्ट पैराग्राफ है इसमें क्या काम की बात बताई जा रही है कि सेंटर ने जैसे ही 2019 में 5 अगस्त को इनइफेक्टिव बनाया था आर्टिकल 370 को, उसके बाद में इमीडिएटली उसके बाद में उसके लगभग उस टाइम पे 2018 में उसके पहले पंचायती राज इलेक्शन करवाए थे कश्मीर में। बट वहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं ना, उनको एक तो अशेम्ड फील हो रहा था कि वो डर, मतलब शर्म आ रही थी कि भाई कश्मीरियत को छोड़ करके तुम लोग हिंदुस्तान की जो वो सरकार सरकार है उसकी बात आप सुन, सुन रहे हो। तो इस केस में आपको कहीं ना कहीं वहाँ पर एक तरीके से शर्म आने लग गई, या फिर वो डर रहे थे कि कहीं हमारे ऊपर अटैक ना हो जाए। आपने भी देखा होगा कि यहाँ जो सरपंच जिनका इलेक्शन हुआ था वो यहाँ दिल्ली में भी मिलने तक आए थे अमित शाह से, इनसे।
तो आप देख सकते हो कि उस टाइम पे जो एक इनसिक्योरिटी जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में या पर्टिकुलर उन पंचायती रीजनल इंस्टीट्यूशन में इलेक्शन के लिए जो कैंडिडेट खड़े हुए थे, जिनके मन में डर था, वो डर अब नहीं देखा जा रहा है। अब डीडीसी का जो इलेक्शन हो रहा है उसमें एक अपॉर्चुनिटी के तरीके से देख रहे हैं वहाँ के लोग, जो जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो लीडर्स हैं बचे हुए, जो मैंने बताया आपको, या पीडीपी के, तो इन पार्टीज़ के सामने भी एक मौका है कि वो भी अभी जो अब्दुल्ला, जो अब्दुल्ला हैं दोनों के दोनों, उमर अब्दुल्ला और फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती, अगर वो आकर के इस तरीके के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं तो वो मेन स्ट्रीम में आ सकते हैं। नहीं तो होगा क्या कि एक तो ये कि अभी मौका मिल रहा है डीडीसी में इलेक्शन का, तो एक इम्पल्स शुरू हो जाएगी। बट यहाँ पर राइटर जो बोल रहे हैं कि इस इलेक्शन के बेसिस पे अगर इनको पार्टिसिपेशन मिले या ना मिले, बट जो प्रॉमिस सेंटर ने किया है कि जैसे ही नॉर्मल होगी कंडीशन तो statehood of Jammu Kashmir will be restored, तो उस केस को भी आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि डिलिमिटेशन प्रोसेस is undergoing, तो उस केस को आप पहले कंप्लीट करो, ठीक है। डिलिमिटेशन कंप्लीट हो गया, असेंबली इलेक्शन करो और उसके बाद में स्टेटहुडशिप का पूरा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो कहने का मतलब पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के पहले इलेक्शन हो चुके हैं 2018 में, डीडी, डीडीसी के इलेक्शन अब हो रहे हैं। वो बात अलग है कि डीडीसी के इलेक्शन इसलिए हो रहे हैं क्योंकि जो गुपकर जो नैरेटिव निकल के आ रहा है, जो मेन लीडर जम्मू कश्मीर के थे, उनका ये मानना है कि कैसे भी करके जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस फिर से मिले, तो उन लोगों की मीटिंग का जो कंक्लूजन है उसको कहीं ना कहीं नलीफाई करने के लिए ये स्टेप देख सकते हैं। खैर वो पॉलिटिकल पॉइंट है, अपने काम की चीज़ जो थी वो ये कि स्टेटहुडशिप रिस्टोर करनी चाहिए क्योंकि प्रॉमिस है, और दूसरा डीडीसी के इलेक्शन होने चाहिए डेमोक्रेटिक वे में। Next article is tinkering at margins. देखो एक दशक से ज़्यादा टाइम हो चुका है जब हमारे यहाँ पर न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखी जाती है कि प्रोडक्शन कितना हो रहा है, उसकी बजाय ये देखा जाता है कि कौन से न्यूट्रिएंट की किस पर्टिकुलर ज़मीन को, ज़मीन की मिट्टी को ज़रूरत है। जैसे आप सैंपल लेकर के गए अपनी ज़मीन का और दिखाया, टेस्ट कराया लेबोरेटरी में, पता पड़ा कि हाँ आपकी ज़मीन में नाइट्रोजन या फास्फोरस इनमें से किसी की कमी है, तो उसके अकॉर्डिंग फिर आप फर्टिलाइज़र यूज़ करो। अब बट प्रॉब्लम कहाँ पे आ जाती है कि अब हम ये जो एनबीएस लेकर के आए थे, इसका पर्पज़ ये था कि फर्टिलाइज़र्स का रेकलेसनेस की बेसिस पे यूज़ ना हो, that means मतलब केयरलेसली यूज़ ना हो, एक रेगुलेटेड मैनर में वेल इन्फॉर्म्ड यूज़ होना चाहिए फर्टिलाइजर्स का, क्योंकि एक्सेस में यूज़ होना फिर ज़मीन के लिए बेकार हो जाता है। तो उस केस में आप देखोगे अब यूरिया का जो कंजम्पशन है ना वो कम होने की बजाय बिल्कुल लगातार बढ़ता जा रहा है, और जबकि यूरिया में आप देखते हो मेजर जो कंपोनेंट है वो है नाइट्रोजन। अब इसमें आप देखोगे यहाँ पर डेटा थोड़ा बताया जा रहा है, ये काम का आप लिख लेना किस तरीके से हमारे फर्टिलाइजर्स का यूज़ हो रहा है और उसमें यूरिया क्यों डोमिनेट करती है।
2009 से 9-10 से लेके 2019-20 तक का अगर पूरे डिकेड का यूरिया कंजम्पशन का पैटर्न देखें तो 2009-10 के टाइम पे तो 26.7 मिलियन टन यूरिया यूज़ होती थी, जो बढ़कर के कितना हो गया 33.7 मिलियन टन। और ओवरऑल कंजम्पशन देखिए फर्टिलाइजर्स का तो वो बढ़ चुका है तिरपन पॉइंट चार मैट्रिक टन से लेकर के 61.7 मैट्रिक टन। तो जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम आई थी वो इसलिए आई थी कि कैसे भी करके न्यूट्री ये जो फर्टिलाइजर्स हैं इनका यूज़ रिड्यूस कराया जाए, बट आप देख सकते हो कि किस तरीके से फर्टिलाइजर्स का यूज़ ज़्यादा हुआ है। और यूरिया की बात करें पर्टिकुलरली तो उसका शेयर तो आप देखोगे कि 2009-10 के टाइम पे 50% से कम इसका कंजम्पशन था, वो बढ़ करके 54.6% तक बढ़ गया। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि इसका रीज़न क्या है। अब देखो रीज़न बताते हैं यहाँ पे कि जब अप्रैल 2010 में हमारे यहाँ पर फिक्स की जाती थी कि मैक्सिमम रिटेल प्राइस, जिसको एमआरपी बोलते हैं अपन, कि यूरिया का जो है वो कहीं ना कहीं आप राइज होता हुआ देखोगे ना पूरे 2010 से लेकर अब तक के पूरा एक दशक हो गया, 10 साल हो गए, केवल 11% इंक्रीमेंट हुआ है। तो आप देख सकते हो कि 2010 में जब 4830 रुपये का एक, मतलब आप कह सकते हो पर किलोग्राम के हिसाब से पर्टिकुलर जो रेट है वो बढ़कर के यूरिया की कितनी हुई है, केवल तिरपन सौ साठ पर टन, टन है सॉरी, ठीक है। तो इस केस में आप देखोगे टन पर इतना डिफरेंस आया है केवल 4800 से लेके तिरपन सौ साठ का, तो इतना मार्जिन है टन मतलब 1000 किलोग्राम पे, तो इतना कम अगर वेरिएशन करोगे तो भैया आप कितना ही रेगुलेशन करो। और दूसरा आपने न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी वाली स्कीम का जो प्रोविज़न आपने दिया उस प्रोविज़न में यूरिया को कवर नहीं कर रखा, तो उस केस में क्या हो गया कि न तो आपने रेगुलेशन रखा और ना उसकी प्राइस राइज की, तो भाई यूरिया तो फिर बाद में रिलाई करेगा ही किसान जो है, क्योंकि सीधी सी बात है सस्ती चीज़ मिलेगी तो उसको तो वैसे ही बिना कोई ध्यान रखे काम में लेना शुरू कर देंगे। जब से हमारी गवर्नमेंट आई है, ये जो अभी करंट नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट चल रही है, तब से देखें तो एमआरपी ऑफ यूरिया जो है ना, इसको ज़्यादा अटेंशन पे नहीं किया गया है, रिवाइज ही नहीं किया गया है। दूसरी तरफ जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम है उसके अंडर में बचे हुए सारे फर्टिलाइजर्स आ गए। तो आप ध्यान देना इस बात पे कि न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडाइज्ड जो स्कीम है उसके अंडर में जो फर्टिलाइजर्स हैं उनकी रेट्स तो देखो रिवैम्प हुई हैं, रिवाइज हुई हैं, जबकि यूरिया अगर इसमें नहीं आई है तो यूरिया की प्राइस में कितना डिफरेंस है, मार्जिनल डिफरेंस टन्स पे, एक दस साल हो गए पूरे फिर भी मार्जिनल डिफरेंस है। और दूसरी तरफ गवर्नमेंट ने एक तो ये गड़बड़ कर दी, कि यूरिया को एम बी, एन बी एस के अंडर में नहीं लेके आए। और दूसरी गड़बड़ क्या कर दी गवर्नमेंट ने कि दिमाग ज़्यादा लगाया किस पे कि neem coating based urea production जो कर रही हैं फैक्ट्रीज, उन पर उनको सब्सिडी प्रोवाइड करेंगे, बाकियों को नहीं करेंगे। अरे भाई आप पूरी यूरिया को अच्छे से प्रॉपर रेगुलेट करो ना, क्योंकि मैक्सिमम जो फर्टिलाइज़र यूज होता है ना, आप देखोगे वॉल्यूम वाइज तो यूरिया ही यूज होता है। तो यहाँ पर पॉइंट निकाल निकल के ये आ रहा है कि भाई आप जो एन यूरिया है ना, इसको एन बी एस के अंडर लेकर के आओ और जो दूसरे जो फर्टिलाइज़र्स हैं उनको इंसेंटिवाइज करो। जैसे कि अदर फर्टिलाइज़र में अपन फॉस्फोरस की बात भी कर सकते हैं, पोटेशियम की बात भी, पोटास की बात भी कर सकते हैं, सल्फर की बात भी कर सकते हैं। इन फर्टिलाइजर्स को चीप करने की ज़रूरत है 1500 से 2000 रुपये पर टन के हिसाब से, और यूरिया की हमें हाइक करने की ज़रूरत है, और हाइकिंग भी कितनी होनी चाहिए, लगभग लगभग दस हज़ार रुपये पर टन के हिसाब से। ठीक है, इससे क्या होगा कि यूरिया यूज़ करने के लिए किसान जो है वो एक तरीके से बहुत ही वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेगा। वही बात है, अगर एक पाँच रुपये में पाँच रुपये किलो केले मिल रहे हैं, आप परचेज करके लेके आ रहे हो, तो आप कितने खरीदोगे, दस रुपये। तो दस रुपये में तो एक किलो आएंगे, पाँच रुपये में एक, पाँच रुपये में दो किलो आ जाएंगे। तो आप दो किलो लेकर के आओगे तो फिर इन बनानास की आपकी नज़रों में ज़्यादा वैल्यू नहीं रहेगी। दूसरी तरफ दस रुपये वो भी बिल्कुल वाजिब होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बिल्कुल एग्जॉर्बिटेंट रेट्स बना दो, वाजिब होना चाहिए। और जहाँ पर भी ये एन बी एस स्कीम आप इम्प्लीमेंट कर रहे हो उसके एम्बिट में ये लेकर के आ जाओगे तो किसान भी सोच समझ करके यूरिया को कंज्यूम करेंगे, ऐसे नहीं कट्टे के कट्टे ले आए और ऐसे डाल दिया। इससे क्या होता है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ता है। दूसरा, इसका फिर एडवर्स इम्पैक्ट हमें फूड चेन में भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये हो गया आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है हाथरस एंड ट्रुथ मशीन। अभी अगर देखें हाथरस वाले केस की जो बताया तो अभी तक तो क्लियरिटी नहीं है कि वो गैंग गैंगरेप था या फिर केवल मर्डर ही था। तो एलिजेडली तो ये है कि हाँ वो कोई गैंगरेप ही था। तो उन्नीस साल की एक दलित वुमन के साथ में ये केस हुआ और उनको फिर बाद में आपको पूरा केस पता ही है कि इसकी पूरी प्रोटेक्शन में उसको फिर क्रिएट कर दिया। जो फैमिली है वो कहीं ना कहीं मतलब बाहर गुहार मारती रह गई कि हमारे हमें हमारी बच्ची की डेड डेड बॉडी दे दो, उसके बावजूद भी उन्होंने नहीं दिया। तो यहाँ पर पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि अभी जो विक्टिम की फैमिली है, आप यहाँ पे ध्यान देना, जो विक्टिम की फैमिली है उनका नार्को एनालिसिस किया जा रहा है। आप ये देखो कि एक तो वो फैमिली पहले से टॉर्चर्ड है, दूसरा नार्को एनालिसिस और कर रहे हो आप। नार्को एनालिसिस मतलब उनको आप डोज दे रहे हो कुछ ड्रग्स की, और फिर उसके बेसिस पे जब वो बिल्कुल एकदम बेसुध हो जाएंगे और उनका दिमाग उनकी खुद की कंट्रोल में नहीं है, कॉन्शियसनेस नहीं रहेगी, फिर आप उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछना शुरू करोगे और उन क्वेश्चन के बेसिस पे आप कुछ नरेशन निकालोगे कि भाई ये तो ऐसा केस है। तो आप देखो कि पहले से वो कितने परेशान है, रही सही में आप नार्को एनालिसिस भी उन पर ही कर रहे हो।
इसमें क्या होता है, नार्को एनालिसिस में एक तरीके एक स्पेसिफिक ड्रग यूज़ होता है, जैसे कि सोडियम पेंटोथल, ठीक है, सोडियम पेंटोथल करके एक ड्रग यूज़ होता है जिसमें आप ट्रुथ को इंड्यूस करने के लिए काम में लेते हो, और तरीका मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर राइटर जो बोल रहे हैं वो थोड़ा सा एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कंसर्निंग है कि जो नार्को एनालिसिस की बात की जा रही है इसको साइंटिफिक कम्युनिटी ने भी डिसअप्रूव किया कर दिया है कि भाई इसके आप सिम्टम्स भी देखोगे इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे तो आपको एक तरीके से वेल सेटिस्फैक्ट्री नहीं मिलते हैं। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो क्या है कि साइंटिफिक कम्युनिटी ने मना कर दिया, सेटिस्फैक्शन है नहीं इस पूरी सिस्टम में, नार्को एनालिसिस में। उसके बावजूद भी गवर्नमेंट और हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इसको रिपीटेडली यूज़ करता है इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे, ठीक है। दूसरी तरफ आप देखोगे इस सिस्टम को बोला जाता है ट्रुथ क्लेमिंग, कि सच निकलवाना, ओके। तो इस केस में हमें यहाँ पर सोचने की ज़रूरत है, दिमाग इस प-, इस बात पर जोर यहाँ पर ही आता है कि भाई जब साइंटिफिक कम्युनिटी ने इग्नोर कर दिया तो हम इस चीज़ को रिपीटेडली यूज़ क्यों करते हैं। अब बात ये आती है कि ये नार्को एनालिसिस की शुरुआत कहाँ से होती है। देखो यूएसए में सबसे ज़्यादा पॉपुलराइज होता है सबसे पहले नाइनटीन ट्वेंटीज़ थर्टीज़ में डॉक्टर रॉबर्ट हाउस करके एक साइंटिस्ट थे, उनके द्वारा यूएस क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में। उस इस सिस्टम को फिर बाद में नाइनटीन फिफ्टीज़ आते आते यूएसए की जो सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, बोले कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि कोई भी जो रिजल्ट आ रहे हैं वो एक रेगुलर बेसिस पे राइट नहीं आ रहे हैं, गलत आ रहे हैं, रॉन्ग आउटकम निकल रहा है। फिर बात करते हैं, ये तो हो गया यूएसए का ओरिजिन की, अब बात करते हैं इंडिया की। इंडिया में इसके लिए फैसिनेशन शुरू होता है नाइनटीन एटीज़ में, जब अहमदाबाद जो केस हुआ था उससे रिलेटेड, और जब नेशनल अहमदाबाद में सबसे पहले शुरू हुआ था, और वो भी आप देखोगे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के बेसिस पे कि कैसे करके एक लाई डिटेक्टर की तरह यूज़ किया जा सके कि हाँ सच क्या है झूठ क्या है ये पता किया जा सके। फिर इसके बाद में आप देखोगे फिर रिपीटेडली बहुत सारे केसेस में हुआ, जैसे कि आरुषि हेमराज मर्डर केस 2008 में भी यूज़ किया गया, मुंबई ब्लास्ट केस में भी यूज़ हुआ, तेलगी स्कैम में भी हुआ, निठारी में भी यूज़ हुआ, अलग-अलग मतलब हर जगह पे ट्रुथ को एक्सप्लॉइट करने के लिए ये सिस्टम जो है वो बार-बार यूज़ किया गया despite the rejection of scientific community, ठीक है। उसके बावजूद भी 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने भी बिल्कुल क्लियरली बोला है कि भई ये जो नार्को एनालिसिस आप करते हो ना एक लाई डिटेक्टर की तरह, तो आप इसको एक तरीके से ब्रेन स्कैन की तरह काम में ले रहे हो दूसरे का दिमाग को पढ़ने के लिए।
तो ये टेक्निक तो इनएडमिसिबल है, इसको तो यूज़ नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 23 है जिसमें हम ये बोलते हैं कि भाई सेल्फ इंक्रिमिनेशन नहीं करा सकते। आपने पढ़ा होगा एम लक्ष्मीकांत में कि वहाँ पर हम देखते हैं कि किसी को भी आप ऐसे नहीं कह सकते कि ऐसे स्टेटमेंट दो कि आप खुद ही खुद से क्रिमिनल साबित हो जाओ, ये चीज़ नहीं करा सकते। तो इस केस में भी नार्को एनालिसिस अलाउड नहीं है। तो दूसरा, हमारे जो आर्टिकल 21 में right to life and liberty की बात करते हैं, वहाँ पर भी आप देखोगे तो दूसरों की फ्रीडम जो है, राइट टू लाइफ की जो राइट टू लाइफ जो है, आप उसको कैसे दबा सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आर्टिकल 20 और 21 के अंडर में नार्को एनालिसिस को सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किया था। बट हमारे यहाँ पर ये जो सिस्टम है नार्को एनालिसिस कंटिन्यूअस यूज़ होता रहा है और बहुत सारे जो एक्सपर्ट है, जैसे कि यहाँ पर नाम ले रहे हैं एक स्कॉलर जिनका नाम है अमर जेसानी, उन्होंने इसे फार्माकोलॉजिकल टॉर्चर तक भी कहा है कि आप कैसे भी करके अपनी पॉलिसीज़ के हिसाब से इम्प्लीमेंट, पॉपुलिज्म हो जाता है एक तो, और इन्फॉर्मेशन निकलवाने के लिए आप इस कोर्सिव मेथड को यूज़ करते हो। अरे भाई, जब ज़माना परसुएशन का है तो कोर्जन क्यों? और ये तो बार-बार एक ब्लेम लगता रहता है हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पे कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है अभी तक भी एडवांस टेक्नोलॉजी पे बेस्ड नहीं है। इन्वेस्टिगेशन होता है वो टॉर्चर बेस्ड होता है, थर्ड डिग्री टॉर्चर दिया जा रहा है, नार्को एनालिसिस किया जा रहा है, लाई डिटेक्टर किया जा रहा है। इसकी बजाय अगर आपकी इन्वेस्टिगेशन स्ट्रांग हो, जैसे यूएसए में एफबीआई की आपने मूवीज़ में बहुत देखा होगा कि वो दिमाग किस पे लगाते हैं, एविडेंसेस पे। जिस जगह पे वो केस एग्जीक्यूट हुआ है उस जगह को जाकर के इन्वेस्टिगेट करे और वहाँ से डेटा कलेक्ट करे और उसके बेसिस पे पता करे कि भाई कौन क्रिम-, कौन वाकई में, अ, इस मतलब मेन जो कन्विक्ट कौन होना चाहिए, फिर कन्विक्शन होता है उसका, ठीक है। तो नार्को एनालिसिस से आप देख सकते हो एक लाई डिटेक्टर की तरह ही यूज हो जाता, होता है, जो कि एक पॉलिसी टॉर्चर बोल सकते हैं अपन इसको। तो आप देख सकते हो महाराष्ट्र के जो सीनियर ऑफिसर्स हैं या फिर बहुत सारे अलग-अलग केसेस में आप देख सकते हो ये बार-बार यूज़ होता रहता है। जो केसेस अपन ने ऑलरेडी देखे ना, मुंबई ब्लास्ट केस भी देखा, अहमदाबाद वाला जो, अ, एनएचआरसी वाला केस था उसमें भी देखा। तो यहाँ पर लास्ट में राइटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि भाई दलित फेमिनिस्ट को फेवर करने वाले, जो अभी लड़की जिसकी डेथ हुई 19 साल की लड़की, वो दलित ही थी, और फेमिनिस्ट जो हैं वो कहीं ना कहीं औरतों के खिलाफ होने वाली एट्रोसिटीज़ के लिए भी फाइट करते हैं वो। तो दलित फेमिनिस्ट पर्टिकुलरली बात करें तो वो कह रहे हैं कि प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज़ एक्ट 1988 और नाइनटीन, 1988 के अंडर में इस पूरे केस का इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, क्योंकि अपर कास्ट का यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट है। दूसरी तरफ यूपी गवर्नमेंट जो है वो कहीं ना कहीं साइंटिफिकली अनपॉपुलर इस मेथड को फिर भी यूज़ करने के लिए अलाउ कर रही है कि कैसे भी करके इस नार्को एनालिसिस का यूज़ करके और पता किया जाए कि किसने और किस तरीके से ये इस पूरे, अ, पूरे इस वार्ता को या अपन कह सकते हैं पूरे इस कांड को एक तरीके से इम्प्लीमेंट किया, एग्जीक्यूट किया, जो कि बहुत ही गलत है हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए। ठीक है, फिर बात लास्ट में वही चीज़ आ जाती है कि भाई तरीके और भी बहुत सारे हैं, आप कोर्जन पे क्यों जाते हो, परसुएशन पे जाओ ना। टेक्निक जो है इसकी लेजिटिमेसी पे ऑलरेडी बहुत सारे सवाल हो रहे हैं, Discussion भी हो चुका है, डिबेट भी हो चुका है। दूसरी तरफ आप देखोगे तो इस टेक्निक में कहीं ना कहीं हिप्नोटाइज कर दिया जाता है, हिप्नोटिक सजेशन है ये अपने आप में कि आप उस सामने वाले बंदे को बिल्कुल अपने कंट्रोल में कर लेते हो और फिर उसके बाद में आप जो चाहते हो उन्हीं के सवाल, उन वही सवाल पूछते हो और वो जवाब आप निकलवाते रहते हो। तो वहाँ पर जो एक वेल इन्फॉर्म्ड, एक वेल अलर्ट फॉर्म में अगर जवाब दे, वो जवाब ना दे पाए तो वो चीज़ कितनी गलत हो जाती है। तो ये सारा का सारा कहीं ना कहीं ह्यूमन डिग्निटी के अगेंस्ट भी है। दूसरी तरफ मीडिया ट्रायल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, सारा केस अगर देखें तो इन टेक्निक कहीं ये टेक्निक जो है बिट्रेयल है। कहने का मतलब कि हर जगह पे ये साबित सही नहीं होती है। आप फैमिली तो फैमिली को ही विक्टिमाइज कर रहे हो इस केस में, जो ऑलरेडी विक्टिम है इस केस की, जिनकी बेटी मरी है, तो उस उस फैमिली को ही आप और विक्टिमाइज कर रहे हो, तो कितना गलत है। तो हमारा सिस्टम जो है वो इनजस्टिस को रिकॉग्नाइज करे, उसके लिए हमें और अच्छे से काम करने की ज़रूरत है, एडवांसमेंट लाने की ज़रूरत है हमारे इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर्स में। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है how to wear a mask. अब इसमें मास्क तो बोल दिया, बट इकोनॉमी से रिलेटेड है और थोड़ा सा लास्ट में मास्क के लिए भी बता रहे हैं, तो देखेंगे अपन। बहुत अच्छा आर्टिकल है ये। देखो, आरबीआई के गवर्नर का स्टेटमेंट 9 अक्टूबर का आया और नोबेल प्राइज अवार्ड दिया गया इकोनॉमिक्स के लिए रॉबर्ट विल्सन और पॉल मिलग्राम को 12 अक्टूबर को। तो इन दोनों में यहाँ पर मैचिंग निकाल के लेकर के आ रहा है राइटर कि यहाँ पर आप देखोगे तो आरबीआई के गवर्नर का स्टेटमेंट तो ये है कि यील्ड कर्व कंट्रोल और फाइनेंशियल मार्केट स्टेबिलिटी, ये दोनों जो हैं ये पब्लिक गुड है। यील्ड कर्व कंट्रोल का मतलब कि कोई भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी आरबीआई कहीं बेच रहा है, गवर्नमेंट के लिए पैसे उठा रहा है, तो वहाँ पर कितना इंटरेस्ट रेट गवर्नमेंट को या फिर जो मार्केट में पैसा उठा रहे हैं लोग उनको मिल रहा है। कहने का मतलब इंसेंटिव तो मिल रहा है कि नहीं, जो लोग इस चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको फ़ायदा मिल रहा है कि नहीं। तो उस कर्व को कंट्रोल करना कि ये घाटे घाटे में चले जाएं, लोग इन्वेस्ट तो कर दे गवर्नमेंट सिक्योरिटी में, बाद में पता पड़े कि घाटे का सौदा हो गया, तो वो। और दूसरा फाइनेंशियल मार्केट स्टेबिलिटी, जहाँ पर हम सिक्योरिटीज़ परचेज करते हैं, स्टॉक शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया जाता है, तो वो जो दो चीज़ें हैं ये पब्लिक गुड हैं। एक तो ये स्टेटमेंट। दूसरी तरफ आप देखते हो इसी स्टेटमेंट में दूसरा जो पार्ट है कि भाई इसी टाइम पर जो मार्केट प्लेयर्स हैं या जो इंडिविजुअल्स हैं उनके हाथ में भी डिफेक्शन का पूरा राइट होता है। तो वहाँ पर एक गेम थ्योरी अप्लाई होती है। बिडिंग वाली बात आ गई कि किस तरीके से बोली लगती है। अब बोली लगेगी तो बोली लगाते लगाते कई बार तो क्या होता है, शुरू के अं-, शुरू में ही मिनिमम प्राइस तो डिक्लेयर कर दी जाती है कि कम से कम इतनी बोली तो लगाई जाएगी, चाहे पर्टिकुलर कोई भी गुड हो या पर्टिकुलर कोई भी प्रॉपर्टी हो, उसकी अगर कोई बोली लगाई जाती है तो ऑक्शन के टाइम पे, तो उस केस में वहाँ पर एक गेम थ्योरी काम में करती है जो मैंने एक्सप्लेन पेज पे अच्छे से क्लियर किया है, आप देख लेना। 12 अक्टूबर के बाद में जब भी कोई एक्सप्लेन पेज जो डिस्कस किए हुए हैं ना, उनमें से एक में है जिसमें इकोनॉमी में जो ये नोबेल अवार्ड मिला है, पूरा डिटेल में बताया मैंने कि किस तरीके से प्राइस लगते लगते कई बार होता है कि रेट तो 5 रुपए की होती है और कंपटीशन में आते आते जब एक बंदा खरीदना जब फाइनलाइज होता है तब तक वो 10 रुपये तक की बोली लगा देता है, तो वो घाटे का सौदा हो जाता है। और दूसरी तरफ आप देखोगे कि कई बार हम ऑक्शन की बात करें, जैसे कि टू जी स्पेक्ट्रम, अब फाइव जी स्पेक्ट्रम का ऑक्शन होगा तो फाइव जी स्पेक्ट्रम के ऑक्शन में बहुत सारी चीज़ों को मेंशन करना ज़रूरी होता है। वो प्रॉपर्टी पब्लिक प्रॉपर्टी है पहली चीज़ तो, क्योंकि गवर्नमेंट ऑक्शन करेगी ना उसका, इसलिए। दूसरा ऑक्शन हो तो इस रेट पे होना चाहिए जिससे कि पब्लिक के पॉकेट पे ज़्यादा लोड ना जाए, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि ये पब्लिक गुड में कन्वर्ट हो जाता है और वहाँ पर गेम थ्योरी आ जाती है। और उसी गेम थ्योरी को विल्सन और मिलग्रोम ने कहीं ना कहीं प्रोपाउंड किया है, ये कह के कि गेम थ्योरी जो है वो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है बिडिंग प्रोसेस में, ठीक है। वहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को देख करके फिर आगे बढ़ा जाता है। पहले तो क्या ऑप्शन उन्हीं चीज़ों का हुआ करता है, जैसे कोई इंडिविजुअल है या कोई फर्म है, जैसे अनिल अंबानी है, मुकेश अंबानी नहीं, अनिल अंबानी। अब उनकी रिलायंस कम्युनिकेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा घाटा चढ़ा हुआ है। अब उसकी प्रॉपर्टी का अगर ऑक्शन हो, ये तो देखो पुराना टाइम था कि हाँ कोई बैंकरप्ट इंडिविजुअल है या फर्म है, बट आजकल तो ऑक्शन हर चीज़ में होती है। कोल माइनिंग की, चाहे कोल माइंस की बात कर लो या फिर आप बात करो इधर स्पेक्ट्रम की बात करो, ये तो पब्लिक गुड है ना, तो इनमें तो ये भी तो ध्यान रखने की ज़रूरत है कि नेच एनवायरनमेंट को भी ज़्यादा इफेक्ट ना जाए। इसके अलावा आप देखो कि पब्लिक के ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना आए, वो सारी चीज़ें। तो ऐसे करके इन दोनों के बीच में एक लिंक देख सकते हो कि जो बंदे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं जो मार्केट में, फाइनेंशियल मार्केट में, तो उनको कितना फ़ायदा हो रहा है और गवर्नमेंट या फिर जो कंपनी इन्वेस्ट करवा रही है उन पर कितना लोड आ रहा है। तो दोनों तरफ का बैलेंस देखना एग्जैक्टली वही हो रहा है जैसे कि गेम थ्योरी अपन ने देखी बिड, बिड वाले प्रोसेस में। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी लाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं कि ये पहली बार नहीं है कि जब स्टूडेंट और टीचर को अवार्ड मिला हो एक साथ, ठीक है। नोबेल अवार्ड 2004 में ऑलरेडी हो चुका है ये ऐसा। ये जो अभी जो इकोनॉमिक्स का जो अवार्ड मिला है ना, वो वाला अवार्ड स्टूडेंट दोनों को मिला है, जो ग्रुप था। खैर वो अपने काम की बात नहीं, अब वापस आ जाते हैं। अब देखो पब्लिक गुड की जब बात आती है ना तो हम एक्सक्लूड नहीं करते, वो नॉन एक्सक्लूडेबल होते हैं, नॉन राइवलरस होते हैं कि वहाँ पर दो पार्टीज अगर कॉन्फ्लिक्ट करे तो फ़ायदा किसी का नहीं है, ठीक है। पब्लिक गुड मतलब सबका राइट है उस पर। यहाँ पर राइटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि आप एक फार्मर को ये बोलते हो भाई तेरी इनकम ज़्यादा हो जाएगी। ध्यान देना इस एग्जाम्पल पे, अच्छा एग्जाम्पल है समझने के लिए कि किस तरीके से एक पूरा प्रोसेस काम करता है। जब एक पब्लिक गुड को डील करें तो हमें क्या-क्या चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। दो फार्मर्स है, farmer A and farmer B, एक गांव में। एक फार्मर को बोल दिया गया कि भाई तू गाय लेकर के आ जा और फिर उस गाय को ये जो पूरी खाली ज़मीन पड़ी है ना तेरे खेत के अलावा जहाँ घास ही घास है, पास्चर लैंड है, वहाँ पर उस गाय को छोड़ दिया कर और वो गाय चर के आ जाएगी और उसका दूध तू जो है मार्केट में बेच दिया कर। और दूसरा बंदा है उसको कोई सजेशन ऐसा देता नहीं है, तो वो नॉर्मली अपनी फार्मिंग की एक्टिविटी कंटिन्यू करता रहता है। तो ए का जो बेनिफिट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि गाय का दूध आता है वो बेच देता है इस तरीके से। तो आप देखो यहाँ पर ए के पास गाय आई, बेनिफिट हो गया इसको, पर लॉस क्या हो गया, पास्चर लैंड ने एकदम क्वालिटी बिगड़ी की नहीं, क्योंकि वहाँ पर चराई ज़्यादा हो गई। तो ये चीज़ यहाँ पे बोल रहे हैं कि इस चीज़ को ध्यान में रख करके हमारे यहाँ पर जो फाइनेंशियल मार्केट है उसको टैकल करने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके अलावा देखें ये फार्मर्स वाला तो मैंने आपको एग्जांपल दे दिया, ये वाला रहा गैरेट हरिडन्स फेमस ऐसे है, उसके अंदर बताया हुआ है द ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स जो 1968 में आई थी कि फार्मर को बेनिफिट हुआ खाऊ लाने से, बट दूसरे फार्मर को कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, बट देखा गया तो पास्चर लैंड थी उसको ओवर ग्रेज करवा दिया, मतलब ज़्यादा चराई हो गई, तो वो भी तो घाटा ही है, पब्लिक प्रॉपर्टी तो है। इसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल इंडियन कॉन्टेक्स्ट में दे रहे हैं कि एक बार अकबर बीरबल को बोलते हैं, ये स्टोरी बताया तो मैं आपको, अकबर बीरबल को बोलते हैं कि भाई बीरबल मेरे को दूध में नहाना है, सभी मिनिस्टर्स को बोल कि भाई दूध लेकर के आए एक एक बाल्टी और बाथ टब को भर दे, मैं उसमें नहाऊंगा। तो ऐसे करके बीरबल सबको बोल देता है जा करके मिनिस्टर। अब एक मिनिस्टर के दिमाग में आई यार सब लोग दूध तो ला ही रहे हैं, मैं पानी ले चलता हूँ क्योंकि दूध बहुत महंगा था, मैं पानी ले चलता हूँ और अगर 15-20 जने हैं हम टोटल तो मान लो कि 19 जने दूध लेकर के आ गए तो एक बाल्टी दूध पानी की तो चल जाएगी। तो ऐसे करके उन्होंने काम करना शुरू किया। तो इस केस में पता पड़ा कि सारे के सारे ही ये सोच करके पानी लेकर के आ गए। अब दूसरा केस सोचते हैं, उसी केस में अगर उन मिनिस्टर्स को ये डिक्लेयर करवा दिया जाए कि भाई अगर कोई भी गड़बड़ करेगा, कोई भी पानी लेकर के आ गया दूध की जगह या मिलावट वाला दूध लेकर के आ गया, उसको पनिशमेंट दी जाएगी। तो उस केस में क्या करेंगे, सब दूध लेकर के आएंगे। तो राइटर यही चीज़ यहाँ पर पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं कि आरबीआई गवर्नर ने जो कम्युनिकेट किया है कि भाई जो मार्केट प्लेयर्स हैं या फिर जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो कॉम्पिटिटिव वे में काम करने चाहिए, ना कि कॉम्पिटिटिव। मतलब कम्बेट नहीं करना, हमें किसी से फाइट नहीं करनी है, कंपटीशन लेकर के आना है जिससे कि कंज्यूमर को भी बेनिफिट हो, जो अवेल कराने वाली फर्म्स हैं या फिर गवर्नमेंट है वो भी घाटे में ना जाए, सबके लिए इक्वल प्रोपोर्शन में बेनिफिट होना चाहिए। ठीक है, वहाँ पर हमें कहीं ना कहीं पनिशमेंट का प्रोविज़न अगर दे दें कि भाई अगर आप जैसे मान लो किसी इन्वेस्टर को बोले कम से कम तीन साल तक आप अगर आपको इन्वेस्ट करना है, तो वो इन्वेस्ट करने से पहले पहले तीन साल से पहले मतलब ढाई साल में ही अगर अपने बॉन्ड से पैसा निकालना चाहे वापस से, तो उसको पनिशमेंट के तौर पे कहीं ना कहीं कम कम रिटर्न मिलता है ना। इसी तरीके का प्रोविज़न हमें करने की ज़रूरत है। तो आरबीआई गवर्नर ने क्या कहा है कि सेंट्रल बैंक जो है वो केवल ओवरसी करता है मार्केट को, ज़्यादा रेगुलेट नहीं कर सकता। तो उस केस में हमें कहीं ना कहीं यहाँ पर आप देख सकते हो जो गेम थ्योरी जो बात की थी, बिडिंग में जो लगती है ना, कंपटीशन होता है, फिर बाद में प्राइस इस तरीके से रेगुलेट हो कि जिससे कि जो खरीदने वाला है वो घाटे में ना चला जाए। ठीक है, तो इस तरीके से पूरा सिस्टम चलना चाहिए। और अब बात करें थोड़ा सा आगे इस आर्टिकल में पब्लिक गुड की जब बात आती है ना, तो आप देख सकते हो कि पब्लिक गुड को जब एक्सप्लॉइट करना शुरू करते हैं तो मिनिमम मिनिमल पे ऑफ होता है ना। तो देखो पॉलिसी में इतना ज़्यादा इन अटेंशन मिलती है, और जब इनका यूज़ किया जाता है ना तो उस केस के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ठीक है, जो बेनिफिट आउटकम मिलने चाहिए पब्लिक गुड का, जैसे अपने खेती वाला अभी देखा ना पास्चर लैंड कि भाई कॉमन है, चराई कर दी बहुत ज़्यादा, अब क्या हुआ पास्चर लैंड बुरी ख़त्म हो गई, तो वो चीज़ भी तो ठीक नहीं है। तो यहाँ पर पॉइंट आता है एक तो कोऑपरेशन का और एक डिफेक्ट का। फिर पॉइंट आ जाता है ये कोऑपरेशन और डिफेक्ट का जब आ जाता है तो इसको बोलते हैं नैश इक्विलिब्रियम। ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी से रिलेटेड एक आर्टिकल बहुत दिनों पहले कोशिश की थी, अपन ने डिस्कस किया था और अच्छे से मैंने समझाया भी था नैश इक्विलिब्रियम, जिसमें डिफेक्ट और कॉपरेशन का काम चलता है। इसमें दो प्लेयर होते हैं, पार्टी वन और पार्टी टू। अभी यहाँ पर देखें तो इन्वेस्टर्स हो गए और सेंट्रल बैंक खुद हो गया, तो ये दोनों कोऑपरेट भी कर सकते हैं तो दोनों डिफेक्ट भी कर सकते हैं। एक जना कोऑपरेट कर सकता है, दूसरा डिफेक्ट कर सकता है, या फिर पहला डिफेक्ट कर सकता है, दूसरा कोऑपरेट कर सकता है। तो ऐसे करके ये चार पॉसिबिलिटीज बनती है नैश इक्विलिब्रियम में। अब आप यहाँ पर देखोगे कि जैसे आप अपने पड़ोस में ही देख लो, फॉर एग्जाम्पल आपने कोई एक इनिशिएटिव लिया कोई भी कि हाँ मुझे मेरी गली के अंदर साफ़ सफाई रखनी है, या फिर मैं एग्जांपल थोड़ा सा दूं कि एक रिच पर्सन है, उसको ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर दी जाए कि भाई तू जा और दूसरा जो गरीब है उसकी एक जने इंडिविजुअल की तू हेल्प कर दे, तो इससे क्या होगा, सोशल हार्मनी भी आएगी, सोशल स्टेबिलिटी भी आएगी और यहाँ पर इस बंदे की ड्यूटी भी बन जाएगी। और इसी तरीके से जो पुअर है उसके ऊपर भी ऑब्लिगेशन हो जाएगा और उसकी भी ड्यूटी बन जाएगी कि रिच को वो कॉपरेट करे। तो यहाँ पर ये तो देखो कॉपरेशन का हो गया। अब दूसरा केस देखें, रिच है वो डिफेक्ट कर रहा है, वो नहीं मान रहा है इस बात को, कोऑपरेट करने के लिए रेडी नहीं है, तो वो पुअर के लिए अटेंशन पे नहीं करेगा। तो आप मुझे बताओ, अगर रिच पुअर के लिए अटेंशन पे नहीं कर रहा तो पुअर तो बिल्कुल ही नहीं करेगा। वो भी ये देखेगा कि मुझे दो टाइम की रोटी मिल जाए, चाहे मांग करके खाऊं चाहे कैसे भी खाऊं। तो रिच के अगेंस्ट में फिर उसकी क्या हो जाती है, एक अलग ही बिहेवियर बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाता है डिफेक्शन वाला कि डिफेक्ट कर रहे हैं दोनों प्लेयर्स। तो इसमें सबसे बेस्ट आउटकम कौन से में आ रहा है, कोऑपरेशन का। ये ही सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि हमारे यहाँ पर नैश इक्विलिब्रियम के इस गेम की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि कोलैबोरेशन देखा जाए। ये ची-, इस चीज़ के लिए आज जो हमारा इंडियन डेट मार्केट है वो उसी लाइन पे चल रहा है जिस लाइन पे जापान का बैंक चला था, क्योंकि जापान के सेंट्रल बैंक ने बिल्कुल पहले ये कह दिया था कि जो यील्ड कर्व है, यील्डिंग का मतलब होता है बॉन्ड की यील्डिंग बढ़ रही है, मतलब उसकी क्वालिटी बिगड़ रही है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। तो यील्ड कर्व बढ़ रहा, यील्ड कर्व को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है और ये एक पब्लिक गुड है। और पब्लिक गुड का मतलब कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको बेनिफिट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक ही बंदे को एक ही वन साइडेड नहीं होना चाहिए। That means cooperation आने की ज़रूरत है। तो यही चीज़ हम देख सकते हैं आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी के पर्सपेक्टिव से। अब आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी जैसे ही आती है तो आरबीआई क्या करता है, रेपो रेट या रिवर्स रेपो रेट इनको वेरी करता है जब भी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है। तो वहाँ पर आप देख सकते हो दो तरीके के प्लेयर्स निकल के आते हैं, एक तो काउंटर साइक्लिकल और एक होते हैं प्रो साइक्लिकल। अब प्रो साइक्लिकल तो क्या होता है कि जैसे ही आरबीआई जो चाह रहा है, जैसे पर्टिकुलर बॉन्ड रिलीज किया कि हाँ भाई 1000 से लेकर के 2000 के हम 10 लाख बॉन्ड्स रिलीज कर रहे हैं, एग्जाम्पल समझना आप, 1000 रुपये से लेकर 2000 के रेंज में हम 10 लाख बॉन्ड्स रिलीज कर रहे हैं और उन बॉन्ड्स के लिए हम इंटरेस्ट रेट दे देंगे 4% एनुअली। अब इसमें कुछ लोग जो हैं वो तो अट्रैक्ट होंगे, वो तो हो जाएंगे प्रोसाइक्लिकली कि जो आरबीआई जिस डायरेक्शन में इन्वेस्टर्स को ले जाना चाह रहा है उस डायरेक्शन में जाना शुरू कर देंगे। बट दूसरी तरफ आप देखोगे कुछ लोग जो हैं वो यहाँ से निकालने की भी कोशिश करेंगे, बोले 4% ठीक नहीं है यार, थोड़ा और ज़्यादा होना चाहिए, फिर वो मार्केट स्विच भी कर सकते हैं। तो कहने का मतलब आरबीआई चाह रहा है उसका होना पॉसिबिलिटी अगर देखें तो 50% आ रही है प्रोबेबिलिटी के हिसाब से। तो जो वाकई में मार्केट में चाह रहा है आरबीआई कि कितनी लिक्विडिटी होनी चाहिए, कितना उनको बेनिफिट होना चाहिए और कितना ये पूरा सिस्टम चलना चाहिए, किस एफिशिएंसी के साथ में, वहाँ पर उन बॉन्ड्स की सेलिंग और बाइंग उस पर डिपेंड करता है कि कितने बॉन्ड तो मतलब कितने तो प्रोसाइक्लिक प्लेयर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कितने काउंटर साइक्लिक प्लेयर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। तो वहाँ पर भी बात वही कि अगर कोऑपरेशन प्रॉपर होता है तो उस केस में फिर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि अगर हम 2017-18 की बात करें तो पिछले 10 सालों के अंदर गवर्नमेंट सिक्योरिटी यील्डिंग जो है ना वो 169 बेसिस पॉइंट बढ़ गई थी 2017-18 में फरवरी में, जो कि वाकई में गलत है। अचानक से अब्रप्ट मतलब ओवरनाइट केवल रातों रात ये चेंज होना प्राइसेस में, तो उसमें तो कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस डाउन जाएगा ना इन्वेस्टर्स का, तो वो ठीक बात नहीं होती। अब बात आती है कि कैसे ऐसी प्रॉब्लम्स को अवॉइड किया जा सकता है। तो नोबेल लॉरेट ही है जिनका नाम है एलिनर ऑस्ट्रॉम, उन्होंने बोला कि इस पूरे सिस्टम को अगर हमें करना है तो जो आठ कोर बेसिक डिज़ाइन प्रिंसिपल हैं उन पे बेस्ड हमें काम करने की ज़रूरत है। वो आठ यहाँ पे बताए नहीं गए हैं, उनमें से जो काम की चीज़ बताई गई है वो देख लेते हैं अपन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो पब्लिक गुड का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसका एक्सपेरिमेंट अगर हम करें तो प्रॉपर वे में वेल रेगुलेटेड और वेल ओवरसीन अच्छे से होना चाहिए इसका। और करंट पेंडेमिक के हिसाब से देखें तो देखो आप कहीं ना कहीं आप पब्लिक गुड पर बहुत ज़्यादा हाईलाइट होना शुरू। नेक्स्ट जो अपन टारगेट ये जो आर्टिकल डिस्कस करेंगे ना, उसमें पब्लिक गुड के ऊपर ही ज़्यादा दिमाग लगाया जा रहा है। तो पेंडेमिक के टाइम पे तो और भी ज़्यादा पब्लिक गुड की बात होने लग गई है। जब गवर्नमेंट ने जहाँ जहाँ पर असर्शन दिखाया है वहाँ वहाँ पर अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड हुई है, ठीक है। चाहे ऑल ओवर वर्ल्ड आप देखो, यूएसए में इतने केसेस क्यों बढ़े हैं आपको पता है? क्योंकि वहाँ पर सारा का सारा प्राइवेटाइज्ड हेल्थ केयर सिस्टम है, तो वहाँ पर गवर्नमेंट कुछ चाकर भी नहीं करवा पाई, ठीक है। और जबकि दूसरे कंट्रीज देख लो जहाँ पर, जैसे न्यूजीलैंड की बात करें फॉर एग्जांपल, न्यूजीलैंड का एग्जांपल भी दिया हुआ है यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल में कि न्यूजीलैंड में वहाँ पर लोग केसेस बहुत कम है और डेथ रेट तो बिल्कुल ही नहीं है। तो आप उस केस में देखोगे तो इतना कंट्रोल कैसे हुआ, क्योंकि वहाँ पर गवर्नमेंट ने जो टारगेट किया वो चीज़ एग्जैक्टली वैसे ही वैसे इंप्लीमेंट हुई। और वहाँ पर आप देखोगे न्यूजीलैंड में लगभग 11% ऑफ जीडीपी स्पेंड होता है हेल्थ केयर सिस्टम पे, और हमारे यहाँ पे एक परसेंट भी नहीं। तो आप देख सकते हो, इसलिए हमारे यहाँ पर केसेस अब लगातार बढ़ते भी जा रहे हैं। मोर्टेलिटी रेट भी ऐसा नहीं है बिल्कुल कम है, बहुत है। हाँ, रिकवरी रेट अब होना शुरू हो गई, वो एक बात अलग है। तो यहाँ पर पॉइंट ये आ जाता है कि पब्लिक गुड के तौर पर आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट ने जहाँ जहाँ अपना काम किया है, इंसेंटिवाइज किया है, वहाँ वहाँ पर अच्छा रिजल्ट मिला है। दूसरा केस आप देखोगे जहाँ जहाँ पर कॉपरेशन मिला है गवर्नमेंट को, वहाँ वहाँ पर अच्छा रिजल्ट मिला है। अब ये पुअर और रिच वाला मैंने एग्जाम्पल आपको ऑलरेडी समझा ही दिया। तो ये जो पूरा केस आता है ना, इसको बोलते हैं जन भागीदारी, कि अमीर जो है वो गरीब की पीड़ा को समझे और कोऑपरेट करे। दूसरा बात करते हैं जन चेतना। आज जैसे मास्क की बात करें, फॉर एग्जाम्पल ए और बी, आप हो और आपका दोस्त है, अब आपने मास्क लगा रखा है और दोस्त ने नहीं लगा रखा, तो दोस्त तो सेफ हो गया ना जब आप उससे बात करोगे, तो एक तो वन साइडेड बेनिफिट हो गया। अब दूसरा केस लो, आपको भी लगा यार दोस्त भी नहीं लगा रहा है, इसको तो बेनिफिट हो रहा है मेरे मास्क, और जबकि मेरे को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, आपने भी मास्क हटा दिया, दोनों को लॉस हुआ कि नहीं? तो एक तो अगर ए और बी दोनों के दोनों मास्क लगा करके खड़े हों फिर बात हो तो कितना बेनिफिट होगा, कॉपरेशन हुआ कि नहीं? और बी यहाँ पर डिफेक्ट कर रहा है, ए कॉपरेट कर रहा है क्योंकि बी ने मास्क नहीं लगा रखा, तो उस केस में क्या हो गया, पब्लिक गुड का लॉस हुआ कि नहीं? तीसरा केस कि जब आप ये बंदा नहीं लगा रहा और आप भी उसी से इंस्पायर होकर के नहीं लगाते हो तो दोनों डिफेक्ट कर गए तो हो गई गड़बड़। तो कॉपरेशन सबसे बेस्ट होता है नैश इक्विलिब्रियम की जब भी बात आए, ठीक है। तो पॉलिसी मेकिंग में हमें जन चेतना और जन भागीदारी पे ध्यान देने की ज़रूरत है, चाहे वो इकोनॉमी हो, चाहे हेल्थ केयर हो, चाहे सोशल हार्मनी हो, सब में। था ना अच्छा आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बिल्कुल सिंपल है, कुछ बड़ा नहीं है। सोशलिज्म और पेंडेमिक। पेंडेमिक के टाइम पे सोशलिज्म ने कैसे परफॉर्म किया, जैसे कि हमारे जो directive principles of state policy DPSP है, part four of our constitution, वहाँ पर हम बार बार बात करते रहते हैं सोशलिस्टिक डीपीएसपी कौन सी है, गांधीजिज्म वाली कौन सी है, मार्क्सिज्म वाली कौन सी है, क्योंकि वहाँ पर हम वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं। और ये क्वेश्चन था अभी प्रीलिम्स में 2020 में कि वेलफेयर स्टेट का प्रोविज़न कहाँ पर दिखाई देता है आपको, ठीक है। तो डीपीएसपी में ये चीज़ हमारे गिवन है। तो राइटर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन लगाई गई है, वो ये कह के कि हमारे जो प्रियम्बल में सोशलिस्ट और सेक्युलर वर्ड जो कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अंडर ज्वाइन किए गए थे, उनको अब हटा देने की ज़रूरत है। वैसे देखा जाए तो लगातार सोशलिस्ट और सेक्युलर वर्ड है उसकी धज्जियाँ उड़ाई जा रही है पिछले कई दशकों से, पर पेंडेमिक के टाइम पे आप देखोगे तो हमारे यहाँ पर इस सोशलिस्ट और जो सोशलिस्ट टेंडेंसी वाला जो फैक्ट है ना, जो सेगमेंट है, उसी से कहीं ना कहीं आप देख सकते हो कोविड नाइन्टीन टैकल हुआ है। वो कैसे, देखो नियो लिबरल वर्ल्ड है अभी। नियो लिबरल वर्ल्ड का मतलब कि जहाँ पर थोड़ा बहुत तो सोशलिज्म पे ध्यान दिया जा रहा है और ज़्यादातर आप अवेलर की तरह बात, गवर्नमेंट जो है फैसिलिटेटर है, ठीक है, गवर्नमेंट खुद लीड नहीं कर रही। गवर्नमेंट पहले लाइसेंस दिया करती थी, गवर्नमेंट बहुत सारे पी एस यूज़ खोला करती थी, अब गवर्नमेंट रिट्रीट कर रही है, केवल अवेल करा रही है फैसिलिटीज़ कि हाँ भाई ज़मीन मिल जाएगी, बिजली मिल जाएगी, पानी मिल जाएगा आपको, बाकी काम अब प्राइवेट सेक्टर वाले करें। तो इसको बोला जाता है नियो लिबरल वर्ल्ड। तो यहाँ पर आप देखोगे तो पेंडेमिक की वजह से सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम देखी गई है वो फेस ही इन्होंने किया जहाँ पर नियो लिबरलिज्म के नाम पे बहुत ज़्यादा प्राइवेटाइजेशन हुआ है।
वो कैसे हैं आप देखो, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया तो गवर्नमेंट की वल्नरेबिलिटी एक्सपोज हो गई पर्टिकुलरली हेल्थ केयर मॉडल्स में या फिर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी पर्सपेक्टिव से देखें तो हो क्या रहा है कि जहां जहां पर सोशलिज्म को सही से अटैच कर रखा है पॉलिसी फॉर्मुलेशन में, उन देशों में कोविड नाइन्टीन प्रॉपरली टैकल हो चुका है। और ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सोशलिज्म से सब अवेयर हैं। और हमारे तो हमारे तो प्रीएम्बल में भी ये चीज़ मेंशन्ड है, we the people of India, sovereign secular democratic republic of India, ऐसे करके बात करते हैं अपन। तो उस केस में हमारे तो सोशलिज्म पहले से ही है। तो पॉलिटिकल रिस्पॉन्स जब आए तो पॉलिटिकल रिस्पॉन्स में जब सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है that is public goods की, जो मैंने आपको बताया ना अभी प्रीवियस आर्टिकल में आपने बात की पब्लिक गुड, तो पब्लिक हेल्थ सिस्टम जो है ना वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हेल्थ, एजुकेशन ये तो पिलर है, की पिलर है, इन पर तो गवर्नमेंट को पार्टिसिपेशन रखना ही चाहिए। तो आज हमारे यहाँ पर जो प्राइवेटाइज्ड हेल्थ केयर सिस्टम है ना, उस हेल्थ केयर सिस्टम की वजह से हमारा हेल्थ केयर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कहीं ना कहीं वीक परफॉर्म करता हुआ दिखाई दिया, क्योंकि प्राइवेट सिस्टम है, प्राइवेट तो हॉस्पिटल क्यों खोलेंगे जी, बेनिफिट के लिए, वो तो पैसा कमाने के लिए खोलेंगे ना, जबकि हेल्थ है वो तो सबकी बेनिफिट में आनी चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली जब तक आपके सोसाइटी में हेल्दी लोग नहीं रहेंगे, एजुकेटेड लोग नहीं रहेंगे, तो कहाँ आप पूरी सोसाइटी को ग्रो करवाने की तरफ ले जा सकते हो। ठीक है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल तो है न्यूजीलैंड, जो मैं आपको बता चुका हूँ कि न्यूजीलैंड में सत्रह सौ सत्तावन केस आए हैं और डेथ रेट आप देखोगे तो देखो एक मिलियन केसेस भी नहीं है ना, तो देखो क्या है, वन मिलियन केस के ऊपर फोर पॉइंट फाइव सिक्स, बहुत कम डेथ रेट है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पर रूल हो रहा है लेबर पार्टी का, और लेबर पार्टी जो है वो थोड़ी सी लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी पे बेस्ड है, सेंट्रिस्ट है बट लेफ्टिस्ट। लेफ्टिस्ट का मतलब सोसाइटी पर, सोसाइटी का रूल वहाँ पर चलता है। ठीक है, आपने ये तो देख लिया होगा, एथिक्स पेपर पढ़ते हैं तो एथिक्स में आपने पढ़ा होगा, लेक्सिकन पढ़ी होगी या फिर सुब्बा राव की जो बुक है उसमें पढ़ा होगा कि पार्टीज़ का डिवीजन किस बेसिस पे होता है, राइटिस्ट हो गई, लेफ्टिस्ट हो गई, और सेंट्रिस्ट हो गई, इस तरीके से, या फिर एम लक्ष्मीकांत में भी आती है डिटेल पार्टी क्लासिफिकेशन में। तो आप देखोगे कि न्यूजीलैंड में लेफ्टिस्ट पार्टी और रही सही में वहाँ पर जीडीपी का ग्यारह परसेंट जो है हेल्थ केयर पे जाता है। तो आप देख सकते हो सोशलिज्म कितना अच्छे से परफॉर्म कर रहा है, क्या है रिजल्ट इसका। दूसरी तरफ आप देख लो यूएसए का जो केस मैंने बताया कि वहाँ पर वर्स्ट से वर्स्ट केसेस निकल के आ रहे हैं। ठीक है, इसी तरीके से यूरोपियन कंट्रीज़ की बात कर लो, चाहे जर्मनी हो, या पोर्चुगल हो, ये अच्छा परफॉर्म करते दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर भी केसेस इतने ज़्यादा नहीं है, डेटा इतना काम का नहीं है, बस एग्जाम्पल लिख लेना कि सोशलिज्म का फेवर कैसे किया जा सकता है आज के टाइम पे। और आप देख रहे हो गवर्नमेंट अब धीरे धीरे डोमिनेटिंग रोल प्ले कर रही है। आपको भी पता है यूरोप में जब मास्क की, पीपीई की इनकी कमी आई थी तो गवर्नमेंट ने अपने खुद के प्लांट लगवाने शुरू कर दिए थे। बोला हम चाइना पे डिपेंडेंट हैं, हमारे यहाँ पर प्रोडक्शन होना चाहिए। तो प्राइवेट प्लेयर्स तो देखो आए ही नहीं सामने, तो गवर्नमेंट ने खुद को असर्ट किया, चाहे यूके ही क्यों ना हो, फिर वो यूनाइटेड किंगडम ही। तो इस तरीके से इंडिया में भी आज देखो आत्मनिर्भर भारत की इनकी बात हो रही है तो सरकार ही तो लीड कर रही है ना, that means socialism की तो बात हो रही है। इसी तरीके से लैटिन अमेरिका, साउथ अमेरिका में बहुत सारे केसेस, कंट्रीज ऐसे हैं जैसे अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की परफॉर्मेंस ब्राज़ील के कंपैरिजन में अच्छी है क्योंकि अर्जेंटीना के अंदर लेफ्टिस्ट ओरिएंटेशन की गवर्नमेंट रूल कर रही है, तो जबकि ब्राज़ील में राइटिस्ट है। ठीक है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि कितना इफेक्ट रहा है सोशलिस्ट, सोशलिज्म का, और उसको हटाने की अब पिटिशन लगाई हुई है। तो भाई टाइम को समझो। और फिर बात यही आ जाती है हमारे इंडिया के पर्सपेक्टिव में तो कि जब भी कोई क्राइसिस आता है तो ये चीज़ बोल दी जाती है कि हमारे यहाँ पर पॉपुलेशन ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। अब आप एक तरफ तो पॉपुलेशन ग्रोथ की बहुत ज़्यादा बात कर रहे हो, दूसरी तरफ आप फेलियर हो रहे हो, और तीसरी तरफ सोल्यूशन की तरफ जाओ तो जो मेन रूट कॉज है उस पर आप ध्यान ही नहीं दे रहे हो। रूट कॉज क्या है? एजुकेशन फैसिलिटी अच्छी नहीं होना। अगर एजुकेटेड होंगे तो लोग क्या फैमिली प्लानिंग नहीं करेंगे, कॉन्ट्रासेप्शन को अवेल नहीं करेंगे? डेफिनेटली करेंगे, पॉपुलेशन कंट्रोल अपने आप होगा। इसी तरीके से अगर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अगर अच्छा होगा तो क्या पेंडेमिक इस तरीके से स्प्रेड होगा? नहीं। तो आप हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करो, पब्लिक गुड्स पे ध्यान दो, और हम जो वेलफेयर स्टेट को एस्पायर करते हैं हमारे डी पी एस पीस के बेसिस पे, उन्हें हम एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत है ज़्यादा से ज़्यादा। एटलीस्ट जो कोर है उन पर तो ध्यान दो। पुअर पॉपुलेशन को अगर आप पढ़ाओगे, उनको एनकरेज करोगे, एम्पावर करोगे, तो वो क्या लापरवाही बरतेंगे अपनी लाइफ में? बिल्कुल नहीं। ठीक है, यही चीज़ थी, मेन मेन चीज़ें मैंने बता दी आपको। बाकी आर्टिकल एक या दो ही। अच्छा, कमेंट आते हैं कि सर लाइन बाय लाइन पढ़ाओ। अरे भाई, लाइन बाय लाइन पढ़ाने के लिए बहुत टाइम चाहिए होता है। आप खुद रीडिंग मार लिया करो पहले, इससे क्या होगा, कॉम्प्रिहेंशन भी, और समझ में नहीं आया तो आप एक बार सुन लो आर्टिकल को, समझ रहे हो। अब लाइन बाय लाइन कराऊंगा तो बोरिंग हो जाएगा बहुत ज़्यादा। अब दो जनों को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है तो उसके चक्कर में अगर साठ सत्तर अस्सी जने अगर कोई ढंग से देख रहे हैं तो उनको कहीं ना कहीं उनका टाइम कंज्यूम भी तो नहीं होना चाहिए ना, उनका टाइम भी स्पेयर करना ज़रूरी है अपने को। तो मुझे तो क्या बैलेंस बनाना पड़ता है। तो आपसे सिंपल से रिक्वेस्ट है, आर्टिकल्स बहुत हद तक मैं लाइन बाय लाइन ही पढ़ाता हूँ, पर पूरे आर्टिकल्स लाइन बाय लाइन पढ़ाऊँगा, तीन चार घंटे का Discussion हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है फिर उससे, टाइम वेस्टेज है। ठीक है, थैंक यू।